नमस्कार दोस्तों आ गई नई न्यूज जिसका सभी को इंदजार था कि सभी के रोबोट्स चालू गए हैं और जिनके रोबोट्स चालू नहीं हुए हैं तो चिंता ने करें बहुत जल्दी चालू होने वाले हैं हम देख रहते हैं बहुत समय से जिन्होंने 10 जुलाई से 15 जुलाई के बीच में टॉप अप किया था उनका एड़राइजिंग अमाउंट काड के ऊपर दिख रहा था आज यह देखा गया है कि रोबोट्स ने उस एड़राइजिंग बजट को उप्योग में ले लिया है और अपना काम शुरू कर भिया है यह आप अपने अकाउंट में लोगिन करके देख सकते हैं कि मेरे काड के उपर 104 डालर का टॉप था जो आज रोबोट ने एड़राइजिंग बजट में यूज़ कर लिया है जिनके काड के उपर अभी भी एड़राइजिंग बेलेंस दिख रहा है और रोबोट ने अमाउंट नहीं उठाया है तो वह चिलता ना करें बहुत जल्दी रोबोट एड़राइजिंग बेलेंस उठाकर नियू एड़राइजिंग करके केश्विक देने लगी हम देख रहे थे कि कुछ समय पहले पान स्पेंट अमाउंट को रोबोट में ले लिया था और केश्विक दे रहा था किन्तों रोबोट का स्टेटस ओफ दिख रहा था लेकिन अब आप स्टेटस में जाकर देख सकते हैं कि रोबोट का स्टेटस एट वर्क है और कितना बज़र रोबोट ने यूज़ किया है और कितना केश्विक आया है सब दिख रह तो उनके रोबोट का status ओफ ही देखेगा दोस्तों AI मार्केटिंग ने केश्वेक देने के लिए दो बाते कही है कि जैसे ही हमारी साइट और अकाउंट को अनब्लोक किया जाएगा वेसी हम सभी का केश्वेक लोटा गई है इसमें कुछ समय लग सकता है दूसरा तरीका यह है कि आप नया एड़डाइजिंग बजट हेट करके पुरान केश्वेक को ले सकते हैं जैसे कमपनी सभी को एग्रिगेडर से आए हुए केश्वेक का 55% देती है और बच्चावा 45% में से 20% खुद रखती है और 25% वो प्रोटेक्ट फंड में जमा रखती है ताकि जब भी हम को किसी तरह की कोई लुकावट हो केश्वेक आने में तो उससे वो हमको केश्वेक दे सके चोकि AI की साइड और अकाउंट अभी ब्लॉक है इसलिए कमपनी पुराने प्रोटेक्ट फंड से हमको केश्वेक नहीं दे पा रही है अब जब नए एड़डाइजिंग बजट से रोबोट जो केश्वेक ला रहा है तो उसके 25% से कमपनी पुराने केमपन के जो बच्चेवेक केश्वेक को दे रही है यह आप अपने AI मार्केटिंग के अकाउंट में देख सकते हैं या यह जो मैंने आपको स्केंशोट दिया है इससे आप समझ सकते हैं दोस्तों यह चैनल के माध्यम से वीडियो बनाकर अपडेट कर दूँगा बस आप इस चैनल को सबस्काइब करें और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर करें इस वीडियो से कोई भी परिशानी हो तो आप हमें नीचे कमेंट में जरूर बताएं ताकि हम आपके बने के परिशानी को जल से जल दूर कर सकें हैहाँ अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आयी हो तो इसे लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि बागी लोगो तक भी यह जानकारी पहुँछ सकें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ब्लकुशा हूले और हम अजा दीजियो इजाज़त टेक एर धन्लेवाद